Hi everyone, welcome to JR Tutorials. I am your friend Rahul Jaiswal. तो दोस्तों कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। और स्टडीज कैसे चल रही है यार, फटाफट से कमेंट करके बताओ। खासकर दसवीं वालों, आप लोग के लिए तो टाइम टेबल भी आ चुका है और ऑलरेडी मैंने एक वीडियो बना दिया है कि कैसे आपको टाइम टेबल के हिसाब से चीजें करनी है। वैसे एक डिटेल्ड वीडियो आप लोगों के लिए प्लानिंग स्ट्रैटेजी के साथ बहुत जल्दी लाऊंगा, थोड़ा सा टाइम दे दो, बहुत जल्दी आप लोग के लिए एक स्पेशल वीडियो आने वाला है। आज के इस वीडियो में आपको मैं ऑफिशियल तौर पे बता रहा हूँ, ठीक है। थोड़ा सा इंतजार कर लेना, चीजें प्लानिंग चल रही है तो आपको पूरा प्लानिंग वाला वीडियो मिलने वाला है कुछ ही दिनों के अंदर, ठीक है। तो तैयार हो जाना। बाकी हर चीज हमने पढ़ा के रखा हुआ है, साइंस, मैथ्स, एसएसटी, हर सब्जेक्ट पढ़ा के कंप्लीटेड है, पूरा कंसेप्चुअल नॉलेज हमने दे रखा है और प्रॉब्लम सेट भी हमने पढ़ाना शुरू कर दिया, जिसमें भी लगभग 40 टू 50% चीजें हमने कवर कर दी है। तो आ जाते हैं फिर से एक और प्रॉब्लम सेट के वीडियो के ऊपर, जिसमें हम आज पढ़ाने वाले हैं आपको टेंथ स्टैंडर्ड के लिए जो मैथ्स वन यानी अलजेब्रा का सब्जेक्ट है उसका प्रॉब्लम सेट नंबर 4 भी हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं, क्योंकि ऑलरेडी 4A जो है वो हमने पिछले वीडियो में कंप्लीट कर दिया है। तो अगर आपने हमारा प्रॉब्लम सेट 4A के वीडियोस नहीं देखे, जाके देख लो। तो आज से हम स्टार्ट करने वाले हैं problem set 4B of the chapter financial planning. बहुत ही इंटरेस्टेड इंटरेस्टिंग चैप्टर है, जैसा कि आप जानते हैं पूरा फाइनेंस आप सीख जाओगे अगर ये चैप्टर को आपने बहुत अच्छे से सीख लिया तो। तो आज पहला लेक्चर है, क्योंकि जस्ट स्टार्ट होने जा रहा है पहला लेक्चर है, जिसमें हम आज सिर्फ दो क्वेश्चन करेंगे, question number one and question number two. अब क्वेश्चन नंबर वन के अंदर पांच क्वेश्चन है एमसीक्यूज टाइप के, तो उसको भी देखना है, फिर क्वेश्चन नंबर टू भी सॉल्व करना है। तो आप लोग हमारे साथ बने रहना इस वीडियो के एंड तक और ध्यान से देखते रहना। साथ ही में अगर आप सोशल मीडिया यूज करते हो तो ये मेरा पर्सनल आईडी है इंस्टाग्राम का, ये हमारा ऑफिशियल पेज है JR tutorial का, इन दोनों को जरूर से फॉलो कर लेना, लिंक वैसे DESCRIPTION में मिल जाएगा। हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो और साथ ही में अगर आप इंटरेस्टेड हो पेड बैच में तो जरूर से Vishwas Batch JR tutorial के एप्लीकेशन पे आके एक बार चेकआउट कर लेना, अच्छा लगेगा तो ज्वाइन जरूर कर लेना, ठीक है। चलिए वीडियो की शुरुआत करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे पहले क्वेश्चन की, जो कि है choose the correct option. Obviously question number one A जो होता है आपके एग्जाम में, वो आपका चार मार्क्स का क्वेश्चन आता है, वन वन मार्क्स ईच, जो कि आपको बस ऑप्शन को सिलेक्ट करना होता है। यानी कि आपको एक क्वेश्चन दिया रहेगा, उसको आपको समझना है, सॉल्व करने की जरूरत पड़ी तो सॉल्व भी करना है और सही जवाब चारों में से, चारों ऑप्शन में से चूज करना है। तो चलिए हम भी वही करेंगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन जो कि स्क्रीन के ऊपर आप देख पा रहे हो, क्या बोल रहा है क्वेश्चन, समझते हैं इसको। If the face value of share is hundred rupees, क्या बोल रखा है, अगर इसको मैं सॉल्व करूं तो हम लोग को दे रखा है face value is equal to hundred rupees, ठीक है, एंड मार्केट वैल्यू, इसका मार्केट वैल्यू जो है वो भी कितना दे रखा है सेवेंटी फाइव रुपीज, ठीक है। तो हमें पूछा है then which is correct, इसमें से करेक्ट क्या है, क्या वो शेयर प्रीमियम पे है कि डिस्काउंट पे है, ऐसा हमें पूछा है कितना है। तो हम लोग को एक फंडा हमने सीखा हुआ है, अगर आपने इस चैप्टर के लेक्चर वीडियो जो हमने पढ़ा के रखा है, लेक्चर वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो प्लीज जाके देख लेना, आपको बहुत अच्छा लगेगा। बस यूट्यूब पे सर्च करो कि tenth maths one financial planning by JR tutorials, आपको हमारे वीडियो मिल जाएंगे। तो लेक्चर बाय लेक्चर वीडियो जो हमने टॉपिक बाय टॉपिक पढ़ा रखा है उसको आप एक बार जरूर देखना, तभी आपको कॉन्सेप्ट समझ में आएगा, ठीक है। तो जैसे मैंने फेस वैल्यू और मार्केट वैल्यू दिया हुआ है, तो हमेशा याद रखना कि अगर मार्केट वैल्यू जो होगा वो अगर फेस वैल्यू से छोटा रहेगा, हमेशा याद रखना if market value is smaller than the face value, तो याद रखना कि वो जो शेयर है वो क्या है, डिस्काउंट पे। वो शेयर क्या है दोस्तों, डिस्काउंट पे है। क्योंकि हमेशा एक चीज हम जानते हैं कि कभी भी अगर मार्केट वैल्यू फेस वैल्यू से बड़ा होता है, मतलब जो मार्केट वैल्यू है वो फेस वैल्यू से बड़ा है शेयर का, तो वो प्रीमियम पे है, शेयर प्रीमियम पे है, तो उसमें हम लोग को क्या करना पड़ता है, प्रीमियम पे शेयर रहता है तो हमें प्लस करना पड़ता है, यानी कि जो फेस वैल्यू और मार्केट वैल्यू इन दोनों को प्लस कर देना होता है, ठीक है, प्रीमियम पाने के लिए कितना प्रीमियम आ रहा है। लेकिन अगर, अगर आपको बोल रहा है कि जो फेस वैल्यू है और मार्केट वैल्यू दोनों इक्वल है, तो वो क्या है, जो शेयर है वो पार पे है, ठीक है, दोनों इक्वल हो जाएंगे। और लेकिन अगर ऐसा बोल दिया कि यार दिख रहा है हमको कि जो मार्केट वैल्यू है 75 है और फेस वैल्यू 100 है, मतलब मार्केट वैल्यू यहां पे क्या है, मार्केट वैल्यू फेस वैल्यू से छोटा है, तो मार्केट वैल्यू फेस वैल्यू छोटा है, मतलब हमारा जो शेयर है वो किस पे है, डिस्काउंट पे। और कितने डिस्काउंट पे है, कैसे निकालोगे, आपका जो फेस वैल्यू रहेगा उसको मार्केट वैल्यू को माइनस कर दो, तो आपका 100 माइनस 75 कर दो, आपका आंसर आ जाएगा 25। मतलब हमारा जो डिस्काउंट का जो प्राइस है शेयर का वो कितना है, 25 डिस्काउंट। तो देखो the share is at premium ये नहीं आएगा, the share is at discount, और वो भी कितने डिस्काउंट पे, 25 रुपए के डिस्काउंट पे है, मतलब option number second is the correct answer. अब बच्चे कंफ्यूज हो जाएंगे, देखो एक और दिया हुआ है the share is at discount, ये भी डिस्काउंट पे है लेकिन इसका प्राइस 75 है, तो ये 75 नहीं आएगा ना, 25 आएगा, हमने निकाला हुआ है। तो इसके लिए इसका करेक्ट आंसर क्या है, option number 2, the share is at discount. Share किस पे है, डिस्काउंट पे। क्यों डिस्काउंट पे, क्योंकि फेस वैल्यू यहां पे बड़ा है, मार्केट वैल्यू छोटा है, हमने माइनस किया तो आंसर आया 25। तो this is your correct answer. समझ में आ गया, क्लियर, बहुत इजी कंसेप्ट है, याद रखो। Next, rate of GST on brokerage, हमने पढ़ाया हुआ है आपको, ब्रोकरेज जितना भी ब्रोकरेज लगता है उसके ऊपर अठारह टक्का जीएसटी लगता है, ये हमने पढ़ाया हुआ है पूरे चैप्टर के अंदर, पिछले वीडियोस में भी आपने देखा होगा। तो rate of brokerage, rate of GST on brokerage is 18%। हमेशा याद रखना कितना होता है भैया, 18% होता है, यानी option number third is the correct answer. 18% GST लगता है ब्रोकरेज के ऊपर, कोई भी ब्रोकरेज हो उसके ऊपर 18% जीएसटी लगता है, याद रहेगा, बहुत इजी क्वेश्चन है। चलो आगे बढ़ जाते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, what is the amount of dividend receive per share, मतलब डिविडेंड रिसीव्ड पर शेयर उसका अमाउंट निकालना है जिसका फेस वैल्यू 10 रुपया दे रखा है और डिविडेंड डिक्लेयर 50% है। बहुत इजी क्वेश्चन है, देखो कैसे निकालोगे, डिविडेंड पर शेयर निकालना है आपको, डिविडेंड पर शेयर कितना होगा, जितना भी आपको क्या दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है, डिविडेंड डिक्लेयर 50% दिया हुआ है, मतलब 50%, 50% वो भी किसका होता है, उसका फेस वैल्यू का होता है। तो 50% ऑफ फेस वैल्यू, तो 50% मतलब 50 upon 100 multiply by face value कितना है 10, एक जीरो एक जीरो कैंसिल, ये एक जीरो एक zero cancel, five multiply by one is five, तो आपका 5 रुपया जो है ये आपका आ गया डिविडेंड पर शेयर। मतलब हर शेयर पे कितना डिविडेंड मिलेगा, 5 रुपया। आप पूछना मत सर डिविडेंड क्या होता है, ये सब चीज पढ़ा रखा है, आप लेक्चर तो देखो जाके, ये तो प्रॉब्लम सेट के वीडियो है ना, लेकिन जो लेक्चर पढ़ाते हैं, चैप्टर जब पढ़ाया था उसके वीडियो अवेलेबल है, हमने सब पढ़ा के कंप्लीट करके रखा हुआ है, तो वो जाके देख लो अगर आपने नहीं देखा है तो। बाकी सबने देख लिया होगा तो बहुत ही अच्छी तरीके से समझा होगा उनको, पूरा डिजिटल बोर्ड पे पढ़ा के रखा है हमने नए पैटर्न के हिसाब से, ठीक है। तो हमारा आंसर है 5 रुपया, तो ये हो गया हमारा option number A is the correct answer. Dividend per share क्या होता है, जितना भी अमाउंट ऑफ डिविडेंड होता है, जितना भी परसेंट डिक्लेयर होता है डिविडेंड का, उसको फेस वैल्यू से मल्टीप्लाई करना होता है, हमारा आंसर आ जाता है, ठीक है। समझ में आ गया, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, चौथा क्वेश्चन, द एनएवी, एनएवी मतलब नेट एसेट वैल्यू, ये भी पढ़ा रखा है हमने। तो net asset value of a unit in mutual fund, MF का मतलब म्यूचुअल फंड, तो net asset value of a unit in mutual fund scheme is 10.65 rupees, मतलब एक, एक म्यूचुअल फंड स्कीम होगा कोई तो, ठीक है, समझो इसको ध्यान से, ये कोई म्यूचुअल फंड स्कीम होगा जिसका जो एनएवी है मतलब नेट एसेट वैल्यू है वो दस रुपया दस पॉइंट सिक्स फाइव रुपीज है। हमें पूछा है find the amount required to buy 500 such unit, तो एक का है 10.65, तो amount required, amount required to buy, to buy 500 units is equal to क्या हो जाएगा, एक का है दस रुपया पैंसठ पैसा, तो 500 का कितना होगा, मल्टीप्लाई कर लो, तो 10.65 मल्टीप्लाई बाय 500, इन दोनों को मल्टीप्लाई करो, ये दो जीरो के वजह से ये कितना हो जाएगा one zero one zero six five हो जाएगा, पॉइंट हट गया, ये दो जीरो की वजह से इसका पॉइंट हट गया तो 1065 हो गया और यहाँ पे 5 बचा हुआ है, तो मल्टीप्लाई कर लो, आंसर आ जाएगा फाइव फाइव ट्वेंटी फाइव, टू कैरी, फाइव सिक्स थर्टी और थर्टी टू हो गया, थ्री कैरी, ये हो गया थ्री और फाइव वन फाइव, five three two five is the correct answer. 5325 option में है क्या 5325? देखो ये लोग ने कंफ्यूज करने के लिए 5325 5235, तो कंफ्यूज करने के लिए दिया। देखो ये दोनों सेम दिख रहे हैं तो बच्चे गलती से कुछ भी टिक करके आ जाएंगे, लेकिन देखना है क्या आया आंसर 5325। तो ये 5325 ये पहला वाला option is the correct answer. तो हमारा net asset value of all the 500 units is nothing but 5325 rupees. ठीक है, क्लियर? कितने इजी टाइप के क्वेश्चन है कि नहीं? इजी तो लग रहे होंगे, उम्मीद करता हूं। ठीक है, समझ में आ रहा है? तो ये था हमारा फोर्थ क्वेश्चन, फोर्थ टाइप का एमसीक्यू। एक और एमसीक्यू करना है हम लोग को, जो कि है to find the cost of one share at the time of buying the amount of brokerage and GST is to be dash the MV of share. मुझे बताओ, जब भी हम लोग कोई भी एक शेयर का प्राइस निकालते हैं खरीदने के टाइम, तो जो अमाउंट रहेगा ब्रोकरेज का और जीएसटी का, ये क्या होते हैं, एमवी के साथ क्या होते हैं? जैसे कि हम जानते हैं कोई भी शेयर का प्राइस उसका मार्केट वैल्यू होता है और उसके साथ में जो भी उसका जीएसटी या फिर ब्रोकरेज लगता है वो ऐड होता है। यानी कहीं ना कहीं मार्केट वैल्यू के साथ ये जो जीएसटी और ब्रोकरेज है वो ऐड होगा। तो ऑप्शन में ऐड है क्या? देखो एडेड है, मतलब यही हमारा आंसर हो जाएगा। तो option number one is also है आंसर। क्योंकि हमेशा याद रखना, कभी भी कोई शेयर का जो प्राइस होता है वो क्या होता है, उसका मार्केट वैल्यू जितना चल रहा है वो, और साथ में उसको खरीदने के लिए हमें कितना ब्रोकरेज देना पड़ेगा वो, और साथ ही में उसका जीएसटी जो लगेगा वो तो अलग। तो MV market value plus brokerage plus GST is nothing but the total price of one share. ये आपको पता होना चाहिए और ऑलरेडी मैंने ये सब चीज पढ़ा रखा है हमारे वीडियोस के दौरान में। तो उम्मीद करता हूं जो बच्चों को कंसेप्ट क्लियर होगा, इसको ये सभी चीज बहुत अच्छी समझ में आ गई होगी। ठीक है, तो ये थे क्वेश्चन नंबर वन के पांच एमसीक्यूज जो हमने धड़ाधड़ धड़ाधड़ तरीके से करा दिया है। अब एक और क्वेश्चन मैं कराऊंगा जिसका नाम है क्वेश्चन नंबर टू। इसको समझो, क्वेश्चन नंबर टू क्या दिया है, तो इसको हम लोग समझेंगे और फटाफट इसको भी हम लोग क्या करते हैं दोस्तों, सॉल्व कर लेते हैं। ठीक है, चलो क्या बोल रहे हैं, फाइंड द परचेस प्राइस। हमको क्या निकालना है, किसी भी चीज का, मतलब किसका, शेयर का, शेयर का परचेस प्राइस, मतलब कितना पैसा लगने वाला है परचेस प्राइस, जिसका शेयर का फेस वैल्यू दे रखा है। लिख दो, जो चीज दिया लिख देने का। फेस वैल्यू दिया हुआ है सौ रुपया, ठीक है, If it is at premium, बोल रखा है कि ये जो शेयर है वो प्रीमियम पे है, तो प्रीमियम पे है इसका मतलब प्रीमियम का जो प्राइस है वो दे रखा है उन्होंने थर्टी रुपीज, थर्टी रुपीज इसका प्रीमियम का प्राइस है। तो शेयर जब प्रीमियम पे होता है इसका मतलब क्या है कि मार्केट वैल्यू फेस वैल्यू से बड़ा रहेगा, जो हमने कंडीशंस देखा, शेयर जब प्रीमियम पे है बोल रखा है तो मार्केट वैल्यू जो रहेगा वो फेस वैल्यू से बड़ा रहेगा, ठीक है। तो ब्रोकरेज रेट दिया हुआ है, brokerage rate is equal to 0.3%, ये हम लोग को दे रखा है। तो हमें कैलकुलेट क्या करना है, इसका परचेस प्राइस। बहुत इजी है निकालना, लेकिन सबसे पहले आपको जो दिया है फेस वैल्यू, ठीक है ना, उसका हम लोग यूज करेंगे। तो फेस वैल्यू दिया है तो सबसे पहले हम लोग को पता है कि the share is at premium, ये हम लोग को दे रखा है कि प्रीमियम पे है, बोल रखा है ना। तो शेयर जब प्रीमियम पे होगा तो इसका जो मार्केट वैल्यू होगा कैसे निकलेगा, फेस वैल्यू प्लस प्रीमियम निकलेगा, क्योंकि ऑब्वियसली हमारा जो मार्केट वैल्यू है वो फेस वैल्यू से बड़ा होगा। तो फेस वैल्यू कितना है हमारा, सौ रुपया, प्रीमियम कितना है तीस रुपया, तो सौ प्लस एक सौ तीस यानी कि हमारा मार्केट वैल्यू का आंसर आ गया। मार्केट वैल्यू कितना है उस शेयर का, वो है एक सौ तीस रुपया। ये आ गया आपका मार्केट वैल्यू। ये आपने क्या निकाल लिया, ये आपने निकाल लिया मार्केट वैल्यू। मार्केट वैल्यू उस शेयर का कितना है, एक सौ तीस रुपया है, करेक्ट है, समझ में आ रहा है। अब हम क्या निकालेंगे, अब हम क्या निकालेंगे, ध्यान देना, ठीक है। अब हम क्या निकालेंगे, एक बार जब हमने मार्केट वैल्यू निकाल लिया, अब हम उसका क्या निकालेंगे जो हम लोग को दिया हुआ है। दूसरा चीज क्या दिया है, दूसरा चीज उसका ब्रोकरेज दिया है, तो ब्रोकरेज निकालते हैं। तो देयरफॉर ब्रोकरेज कितना दिया हुआ है, ब्रोकरेज जो दिया हुआ है वो 0.3% दिया है। तो मुझे बताओ कि ब्रोकरेज जो लगता है 0.3% या फिर जो भी अमाउंट है वो किसके ऊपर लगता है, उसके मार्केट वैल्यू के ऊपर लगता है। हमेशा याद रखना कि जो भी उसका ब्रोकरेज लगता है वो उसके मार्केट वैल्यू पे लगता है। तो 0.3% लग रहा है, ठीक है। तो 0.3% मतलब 0.3 अपॉन 100 इंटू ये ये भी किसका होता है, मार्केट वैल्यू का होता है ना, करेक्ट है। तो इंटू मार्केट वैल्यू कितना है, हमने निकाल रखा है 130 रुपया, तो 130 रुपए का 0.3% निकालो, ये जीरो ये जीरो कैंसिल, ठीक है, कितना हो जाएगा 0.3 मल्टीप्लाई बाय 13 अपॉन 10। इसको कैसे करेंगे, आम, देखो या तो मैं करता हूं ये 0.3 डिवाइड बाय 10 कर दूंगा तो ये 0.03 हो जाएगा मल्टीप्लाई बाय 13, इसका आंसर निकाल लो। 13 को 0.03 से मल्टीप्लाई करो तो कितना आया है, हम लोग ने कैलकुलेट कर रखा है, तो इसका आंसर आ रहा है 0.39, 13 3 से 39 होता है बराबर 0.39। ये आ गया आपका ब्रोकरेज, ये क्या आ गया, ये आपका आ गया ब्रोकरेज। तो आपने मार्केट वैल्यू निकाल रखा है, आपने ब्रोकरेज निकाल रखा है, और आपको आप क्या पूछा है, परचेस प्राइस निकालो। तो परचेस प्राइस का मतलब क्या होता है, कोई भी शेयर का खरीदने का प्राइस क्या होता है, उसका मार्केट वैल्यू प्लस ब्रोकरेज, वही होता है ना। तो हम क्या करेंगे, ये जो मार्केट वैल्यू जो दिया हुआ है उसको हम लोग हमारे ब्रोकरेज से प्लस कर देंगे। तो हमारा जो परचेस प्राइस है वो कैसे लिखेंगे हम लोग, यहां पे यहां पे लिखता हूं। तो देयरफॉर परचेस price of share, यही पूछा है ना हम लोग को, find the purchase price of a share. तो purchase price of share is equal to market value plus, यहां पे लिखता हूं इसको थोड़ा रफ करता हूं, इज इक्वल टू क्या, मार्केट वैल्यू प्लस ब्रोकरेज। तो इन दोनों को प्लस कर दो, हमारा आंसर आ जाएगा। मार्केट वैल्यू है 130 रुपया, ठीक है, मार्केट वैल्यू कितना निकाल रखा है हमने, 130 रुपया, प्लस ब्रोकरेज हमने कितना निकाल रखा है 0.39, ये हमारा क्या है ब्रोकरेज है, तो 0.39 प्लस कर दो, तो इन दोनों को प्लस कर दूंगा तो आंसर कितना हो जाएगा 130.39 रुपीस। मतलब उस शेयर को खरीदने के लिए उस इंसान को कितने रुपए देने पड़ेंगे, 130 रुपए 39 पैसे देने पड़ेंगे। तो 130.39 is your final answer, correct है, क्लियर है। तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये क्वेश्चन बहुत ही आसानी से और बहुत ही इजी तरीके से समझ में आएंगे। और ऐसे ही क्वेश्चन से पूरा हमने ऑलरेडी जब प्रैक्टिस सेट एंड बाकी चीजें हमने सॉल्व कराई थी तो आपको इजी लगा होगा, उम्मीद करता हूं, ठीक है। तो जरूर से इसको अच्छी तरीके से देख लो, समझ लो। अगले लेक्चर में मिलेंगे जिसमें हम लोग और भी बहुत सारी चीजें देखने वाले हैं और मजा करने वाले हैं। तो आप लोग हमारे साथ बने रहना, प्यार दिखाते रहना। तो आज के आज के लिए इसी के साथ ये वीडियो को मैं एंड करता हूं, ठीक है। जैसे आप जानते हो कि हम वीडियो थोड़े शॉर्ट शॉर्ट बना रहे हैं लेकिन बहुत इफेक्टिव है, और बाकी जो चीजें वीडियोस अवेलेबल है उसको अच्छे तरीके से देखो और पढ़ाई करते रहो। तो आज के लिए इतना, इस वीडियो को एंड करेंगे। ये वीडियो आपको कैसा लगा जरूर से कमेंट करके बता देना। वीडियो पसंद आया है तो प्लीज वीडियो को लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, और फर्स्ट टाइम चैनल पे आए हो तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, ठीक है दोस्तों। तो जल्दी मिलेंगे फिर एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.